हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं income tax. Income tax के अंदर हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट चल रहा है जिसका नाम है Basic Concept, और आज का लेक्चर जो है वो चैप्टर नंबर फर्स्ट का लेक्चर नंबर सेकंड है। आज के लेक्चर के अंदर हम ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस देखने वाले हैं जो हमारे income tax के अंदर काम आएगी, यानी कि आगे के चैप्टर्स जब हम करेंगे तो ये डेफिनेशंस के बिना वो चैप्टर अच्छे से समझ में नहीं आएंगे। कोई भी एक्ट होता है तो उसकी काफ़ी सारी डेफिनेशंस जो है उसके सेक्शन नंबर टू में दे रखी होती है। तो income tax में ये ऐसा है, कुछ एक्सेप्शंस को छोड़ दें, यानी कि कुछ अपवादों को छोड़ दें, तो income tax एक्ट जो है 1961 उसके सेक्शन नंबर टू यानी कि उसकी धारा दो के अंदर ये सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस दे रखी हैं, और इन डेफिनेशंस को हमें अच्छे से आ, समझना होगा कि इनका मीनिंग क्या है income tax के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अंदर आता है सबसे फर्स्ट आता है आपका एसएससी, फिर आता है असेसमेंट, फिर आता है पर्सन, फिर इनकम, फिर इंडिया, फिर असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर। तो ये डेफिनेशन हम अच्छे से देख लेते हैं। इसके अलावा बहुत सारे वर्ड्स आएंगे नए नए, उनको हम जैसे जैसे चैप्टर आगे बढ़ेंगे उस हिसाब से देखते रहेंगे, लेकिन इन चीज़ों के बारे में नॉलेज होना ही चाहिए ता, ताकि आपको आगे वाले चैप्टर्स जो है वो अच्छे से समझ में आ सके। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एसएससी। एसएससी कौन होता है? एसएससी को हिंदी में बोलते हैं कर दाता, यानी कि टैक्स पेयर। ऐसा पर्सन जो क्या पे करेगा, टैक्स पे करेगा, उसको क्या बोलते हैं? SSC. SSC means a person. SSC के मतलब एक पर्सन से है जो क्या करेगा, टैक्स पे करेगा। तो एसएससी कुछ भी नहीं है, एक पर्सन है, है ना, एक व्यक्ति है जिसकी इनकम पे क्या लगेगा, टैक्स। तो उस पर्सन को क्या बोलते हैं, एसएससी। वैसे पर्सन तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन जिस पर्सन की इनकम के ऊपर हम टैक्स लगाएंगे उसको बोला जाता है, उस पर्सन को बोला जाता है एसएससी, क्योंकि वो टैक्स पेयर है, कर दाता है, टैक्स पे करने वाला है। ओके, तो एसएससी का सीधा कनेक्शन आ जाता है पर्सन से। देखो पर्सन भी यहां पर है, ये हो गया आपका एसएससी, और एसएससी किससे रिलेटेड है, पर्सन से। तो अब पर्सन क्या होता है? एसएससी तो है वो पर्सन जिसके ऊपर क्या लगता है, टैक्स, है, जो टैक्स पे करेगा। तो वो पर्सन जो टैक्स पे करना है, जिसके ऊपर टैक्स, जिसकी इनकम के ऊपर टैक्स कैलकुलेट होगा, उसको बोलते हैं एसएससी। अब पर्सन कौन होता है? अब इसमें आप बोलोगे पर्सन का मतलब क्या है? पर्सन यानी हम जैसे इंसान नहीं। Income tax के अंदर पर्सन का मतलब कहीं ज्यादा है। Income tax ये सेकंड आपका पर्सन है, थर्ड नंबर पॉइंट ये रहा, ठीक है। तो पर्सन को समझ लेते हैं। पर्सन का मतलब यहां पर income tax के अंदर इंडिविजुअल से भी है, यानी कि कोई एक व्यक्ति इंडिविजुअल, जैसे कोई भी मेल फीमेल है ना, तो वो इंडिविजुअल हो गया, तो इंडिविजुअल पर्सन है। और, और आता है इसमें आपका आ, कंपनी, जिसको आर्टिफिशियल पर्सन बोलते हैं, कंपनीज आती है ना सारी की सारी, तो कंपनीज को भी क्या बोला जाता है, जो भी कंपनीज होती है वो भी क्या है, वो भी पर्सन है, वो आ, कोई अलग नहीं है, क्योंकि कंपनीज की इनकम के ऊपर कंपनी जो प्रॉफिट अर्न करती है उसके ऊपर भी क्या लगता है, income tax लगता है, और वो भी बहुत ज़्यादा रेट से लगता है, थर्टी परसेंट के आसपास लगता है। तो ये कैसे अलग होगी? तो पर्सन की कैटेगरी में यहाँ पर केवल इंडिविजुअल नहीं है, कंपनीज भी है, और कंपनीज को आर्टिफिशियल पर्सन भी बोला जाता है, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। इसके अलावा थर्ड नंबर पे आता है आपका H U F. H U F का मतलब होता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। ये एक छोटा सा चैप्टर आगे आएगा आपके, ठीक है, तो उसमें हम डिटेल में पढ़ेंगे एच यू एफ। आप इतना ध्यान रखना अभी कि एच यू एफ नाम से जो बिजनेस होता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, हिंदू अविभाजित परिवार बोलते हैं इसको, यह भी एक बिजनेस की फॉर्म है। ओके, फिर आता है इसके अंदर आपका फर्म्स, जैसे पार्टनरशिप फर्म या सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म। इसके अलावा आता है एओपी। एओपी मतलब एसोसिएशन ऑफ पर्सन, कुछ व्यक्ति मिलकर के कोई बिजनेस कर लेते हैं, एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स, कुछ पर्सन्स मिल जाते हैं और किसी बिजनेस को करते हैं तो उसको बोलते हैं एओपी। अब पर्सन्स कौन कौन से हो सकते हैं, इंडिविजुअल हो सकता है, कंपनी हो सकता है, एचयूएफ हो सकता है, फर्म हो सकता है। तो यहाँ पर पी का मतलब पर्सन से है ना, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है, कुछ लोग मिलकर के कोई काम कर रहे हैं, लेकिन वो पार्टनरशिप नहीं है, ठीक है। पार्टनरशिप होगा तो यहाँ आ जाएगा, फर्म के अंदर आ जाएगा वो, तो उसको एओपी बोलते हैं। एक होता है बीओआई। बीओआई का मतलब होता है बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स। यहां पर पर्सन मिलकर के कुछ काम कर रहे हैं, यहां पर इंडिविजुअल मिलकर के कुछ काम कर रहे हैं, तो दोनों में बहुत फर्क है। पर्सन मतलब ये सब individual, company, HUF, firm, AOP, BOI, ये सब पर्सन की कैटेगरी में आते हैं। तो ये सब आपस में मिलकर कोई काम कर रहे हैं, association of person. Body of individual का मतलब क्या है, BOI, body of individual. I का मतलब यहां पर ओनली इंडिविजुअल से है, तो केवल इंडिविजुअल व्यक्ति जो मिलकर के कुछ काम करते हैं तो उसको बोलते हैं body of individual, BOI. Okay, इसके अलावा आ जाती है फिर लोकल अथॉरिटीज, है ना। लोकल अथॉरिटीज जो होती है, जैसे स्टेट लेवल पे होती है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होती है, जैसे होते ना अपना नगर निगम हो गया जैसे, है ना, तो वो लोकल अथॉरिटीज होती है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट बॉडी भी होती है कुछ। ओके, तो ये सब पर्सन की कैटेगरी में आता है। अब देखिए यहां पर देखिए, ये एसएससी है, ये पर्सन है, ठीक है। और पर्सन क्या अर्न करता है जब ये सारे पर्सन है, ठीक है। मैंने कंपनी सही लिख देता हूं। अब देखना इनके बीच में कनेक्शन बिठाते जाएंगे और सारी डेफिनेशंस कर लेंगे हम।
कंपनीज। ओके, तो ये पर्सन हो गए सारे के सारे, ये एसएससी हो गया। जो पर्सन होते हैं उसकी इनकम पर टैक्स जो व्यक्ति पे करता है उसको हम बोलते हैं एसएससी। तो पर्सन, ये सारे पर्सन, ये जब कुछ अर्न करेंगे, कुछ कमाएंगे, जब कुछ इनकी इनकम होगी, उसके ऊपर जब इनके ऊपर टैक्स लायबिलिटी आएगी तो इन सब, इन सब पर्सन को हम एसएससी बोल देते हैं। अगर इनकी इनकम नहीं है, अगर ये टैक्स पे नहीं करेंगे, इनकी टैक्स लायबिलिटी नहीं है, तो इनको एसएससी नहीं बोलेंगे। ओके, टैक्स लायबिलिटी मतलब टैक्स इनके ऊपर असेसमेंट नहीं हो रहा है तो। ओके, अभी मैं नॉर्मल वर्ड्स यूज करूंगा, ज्यादा Income tax के वर्ड यूज नहीं करूंगा क्योंकि अब अभी आपका introduction हो रहा है। ओके, अभी मैंने एक वर्ड बोला इनकम, यानी कि ये सब लोग जब अर्न करते हैं क्या, इनकम, तो हमारा ये आ गया इनकम, और इनकम यहां पर कहां है, ये रहा फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर। तो इनकम का मतलब यहां पर क्या है, जब भी कोई पर्सन इनकम अर्न करता है और उसके ऊपर टैक्स लायबिलिटी होती है, वो टैक्स पे करता है, उसके ऊपर टैक्स कैलकुलेट किया जाता है उसकी इनकम के ऊपर, तो उस पर्सन को एसएससी बोल दिया जाता है। लेकिन उसकी कौन सी इनकम, तो इनकम बहुत तरह की हो सकती है। अगर इंडिविजुअल है तो मान लेते हैं सैलरी हो गया, या कंपनी है तो प्रॉफिट हो गया, है ना, आ, कोई इसके अलावा इंटरेस्ट रिसीव कर लिया, मतलब कुछ भी कमाई हो रही है, क्योंकि कोई भी पर्सन होगा कुछ ना कुछ इनकम तो अर्न करेगा ही करेगा। आगे इसकी बहुत सारी चीजें आएगी, लेकिन अभी आप इतना ध्यान रखिए कि कोई इनमें से कोई भी पर्सन कुछ कमाई कर रहा है तो वो उसके लिए क्या हो गई, इनकम। ओके, तो ऐसे से समझ में आ गया, पर्सन समझ में आ गया, इनकम समझ में आ गया। ओके, नेक्स्ट आता है फिर असेसमेंट। अब देखिए सेकंड नंबर, जब इस इनकम का, इस इनकम का किया जाता है, क्या किया जाता है, इस इनकम का किया जाता है असेसमेंट। असेसमेंट मतलब हिंदी में बोलते हैं कर निर्धारण, कर निर्धारण, असेसमेंट। देखो ये पर्सन्स है, हाँ, इन पर्सन की इनकम, इन पर्सन्स की इनकम पे हम क्या करते हैं, इन पर्सन्स ने जो कमाई करी है उसके ऊपर क्या किया जाता है, असेसमेंट, यानी कि इनकी इस, इसकी इनकम पर कितना टैक्स बन रहा है वो असेस करना, उसको कैलकुलेट करना, उसकी गणना करना, वो होता है असेसमेंट। और फिर जब हम उनकी इनकम पर असेसमेंट करते हैं, यानी कि टैक्स कैलकुलेट करते हैं, कर निर्धारित करते हैं, टैक्स का डिटर्मिनेशन करते हैं, तो फिर इस पर्सन को क्या बोलते हैं, एसएससी। ओके, ये डेफिनेशन हो गई, आपके चारों पॉइंट हो गए। एसएससी मतलब वो पर्सन जिसकी इनकम पर टैक्स कैलकुलेट किया जाता है तो उसको एसएससी बोलते हैं, जो टैक्स पेयर है। असेसमेंट मतलब इनकम का डिटर्मिनेशन करना, इनकम को कैलकुलेट करना, कर निर्धारित करना, टैक्स डिसाइड करना। पर्सन का मतलब ये सारे जो होते हैं लोग, ये income tax के हिसाब से पर्सन होते हैं। उसके बाद आता है आपका इंडिया। इंडिया क्या है, अब देखिए आप बोलोगे इंडिया क्या है, इंडिया एक कंट्री है, वो तो ठीक है, लेकिन income tax के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा यहां पर डिफरेंस आएगा। देखो क्या, वैसे हम समझते हैं कि हमारे इंडिया का मतलब हो गया, अब मेरे को अच्छे से मैप बनाना तो आता नहीं है, लेकिन मैं बना के बताता वरना आपको इंडिया। तो जो हमारा इंडिया है, मैं सही से तो नहीं बनाना आता, लेकिन कुछ हद तक आप ऐसा बना देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं तो अकाउंटेंसी का टीचर हूँ। तो अपन को एक बार लगता है कि ये इंडिया है, लेकिन ये नहीं। Income tax के हिसाब से देखो, Income tax के हिसाब से इंडिया के अंदर ये तो है ही है, इसके अलावा कुछ चीजें और भी होती है। वो क्या होता है कि जो सी होता है, समुद्र होता है, उसके अंदर जो दूरी मापी जाती है वो नॉटिकल माइल्स के अंदर मापी जाती है, ठीक है। तो कोई भी कंट्री जो होती है उसकी जो सीमा होती है, मान लेते हैं ये हमारी इंडिया के नीचे की सीमा आ गई यहाँ पर, तो यहाँ पर भी वाटर है, यहाँ पर भी वाटर है, यहाँ पर भी वाटर है, वहां भी वाटर है। तो यहाँ पर 12 नॉटिकल माइल एन एम या नॉटिकल माइल शॉर्ट में आप लिख सकते हैं एन एम, 12 नॉटिकल माइल तक क्या होता है, इंडिया कहलाता है, ठीक है। तो ये आगे चीजें काम आएगी जब हम रेजिडेंशियल एसएससी, कोई भी एसएससी होता है, पर्सन होता है, और उसकी हम रेजिडेंशियल स्थिति स्टेटस का पता करेंगे, तब ये चीजें हमारी बहुत काम आएगी। तो कोई भी इंडिया की बाउंड्री आ गई, इसके नीचे जो समुद्र है, पानी का जो वाटर है, वाटर के अंदर 12 नॉटिकल माइल तक इंडिया माना जाता है। तो यहां पर पानी के अंदर कोई व्यक्ति बैठ के इनकम जनरेट कर रहा है तो वो इंडिया से इनकम जनरेट कर रहा है, ऐसा माना जाता है। आगे ये चीज काम आएगी। इसके अलावा कोई भी कंट्री होती है ना, तो उसके दूसरे देश के अंदर उसका दूतावास होता है, आपको पता है। जैसे इंडिया जो है, इंडिया, इंडिया की कंट्री का दूतावास पूरे वर्ल्ड में हर जगह पे है। रसिया में मिल जाएगा, अभी यूक्रेन में थे ना दूतावास सबके, अमेरिका का था, उसका था, जब युद्ध छिड़ा तब सब लोग अपनी अपनी कंट्री में चले गए। तो इंडिया का पूरी दुनिया के अंदर दूतावास कहीं ना कहीं है। तो इंडिया का जहां पर दूतावास है उस जगह को भी इंडिया माना जाता है। इसके अलावा स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी बनाए हुए होते हैं, तो उससे रिलेटेड भी कुछ रूल्स हैं। तो इंडिया यहां पर थोड़ा सा इंडिया का मीनिंग जो है वो बियॉन्ड हो जाता है। वो जब जब इससे रिलेटेड टॉपिक्स आएंगे, जब हम टैक्स कैलकुलेट करेंगे या रेजिडेंशियल स्टेटस पता करेंगे, तो ये चीज हम डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद मेन दो चीजें आ जाती है जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ये आपको समझ आनी ही आनी चाहिए, तभी आपको आगे चीजें समझ में आएगी, Income tax समझ में आएगा। देखो यहां पर दो ईयर लिखे हैं, एक है असेसमेंट ईयर। असेसमेंट का मतलब मैंने अभी आपको बताया था, कर निर्धारित करना यानी टैक्स का निर्धारण करना, उसको असेसमेंट बोलते हैं। ईयर मतलब ऐसा ईयर, ऐसा वर्ष जिसमें टैक्स क्या किया जाता है, निर्धारित किया जाता है, वो असेसमेंट ईयर। प्रीवियस ईयर वो ईयर होता है जिस ईयर में इनकम अर्न की जाती है। तो फॉर एग्जाम्पल के लिए देखिए मैं आपको यहां बताता हूं, एक होता है प्रीवियस ईयर और एक होता है असेसमेंट ईयर। प्रीवियस ईयर और एक होता है असेसमेंट ईयर। जो प्रीवियस ईयर होता है, ठीक है, उस प्रीवियस ईयर की जो इनकम होती है उस पे टैक्स कब कैलकुलेट किया जाता है? असेसमेंट ईयर पे। ये असेसमेंट ईयर जो है इसके अंदर इस ईयर में जो आपने इनकम कमाई है उसका असेसमेंट, उसका कैलकुलेशन, उसको डिसाइड इस ईयर में किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए हमारा प्रीवियस ईयर अभी मान लेते हैं first April two thousand twenty one to thirty first March two thousand twenty two, ये प्रीवियस ईयर था। अभी चल रहा है अगस्त का महीना, यानी कि 31 मार्च 2022 जो गया वो हमारा प्रीवियस ईयर था। 1 अप्रैल 2021 से लगाकर 31 मार्च 2022 तक इस ईयर की 21-22 फाइनेंशियल ईयर भी बोलते हैं हम इसको अकाउंट्स के अंदर, इस फाइनेंशियल ईयर की इनकम हमने कमा ली, क्योंकि 31 मार्च को फाइनल अकाउंट बनते हैं, सारी कंपनी इंडिविजुअल जो भी है सब लोग क्या करते हैं फाइनल अकाउंट बना लेते हैं, उससे प्रॉफिट या उनकी जितनी भी इनकम है वो पता चल जाती है कि इस साल में कितना कमाया। इस लास्ट डेट पे पता चला। हाँ, अब इससे अगला जो ईयर है जस्ट वो कौन सा होगा, फर्स्ट अप्रैल 2022 में स्टार्ट होगा, मार्च के बाद अप्रैल, और कब तक चलेगा, 31 मार्च 2023 तक। तो ये जो ईयर है इसको बोलते हैं असेसमेंट ईयर। इस असेसमेंट ईयर में हम क्या करते हैं, जो ये प्रीवियस ईयर है 21-22, उस प्रीवियस ईयर की इनकम में टैक्स की कैलकुलेशन या टैक्स का असेसमेंट इस असेसमेंट ईयर में किया जाता है। तो इस तरीके से प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर चलते हैं। जब ये प्रीवियस ईयर हो जाएगा तो इसके अगला वाला असेसमेंट ईयर हो जाएगा। तो इस तरीके से कंटिन्यू आगे हमेशा चलता रहता है। तो ये कुछ डेफिनेशंस थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया। आगे हम इसको कंटिन्यू करेंगे और भी, आ, पॉइंट्स इस चैप्टर से आपके लिए लेके आएंगे। अगर आपको इन वीडियो से हेल्प मिल रही है तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, नीचे कमेंट करके बताइए, और दूसरों की हेल्प करना चाहते हैं, दूसरे स्टूडेंट्स की हेल्प करना चाहते हैं तो उन तक शेयर कीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.